अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, I welcome back with another video of capital smart city. आज के इस वीडियो में capital smart city में आपको जो दो सेक्टर्स के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा वो सेक्टर्स हैं overseas central sector D and sector E. पहले मैंने सेक्टर डी और सेक्टर ई की सोचा था सेपरेट वीडियो बनाऊं, बट सेक्टर डी में चूंकि इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुई तो वो छोटी सी वीडियो होती, तो इसलिए मैंने दोनों को कंपाइल करके एक वीडियो बना दी है। चूँकि दोनों सेक्टर्स में एक ही कैटेगरी के प्लॉट से एक ही तर्ज के प्लॉट थे, तो इसलिए मैंने सोचा कि डिटेल से एक ही दफ़ा एक्सप्लेन कर दूँ। मैं ट्राई करूँगा कि इस वीडियो में गूगल अर्थ पर जितना मैं ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकूँ ज़्यादा करूँ। इसके साथ साथ जो एक्चुअल फुटेज है साइट की, ये भी तकरीबन दस से बारह मिनट की फुटेज होगी, जिसमें आपको बेहतर आइडिया मिल सकेगा कि सेक्टर डी और सेक्टर ई में डेवलपमेंट का स्टेटस कहाँ फॉल करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों सेक्टर्स जो हैं, एक सेक्टर ई जो है इसकी पहले बात करें इसकी चार साइड्स की, तो सेक्टर ई के ऑपोजिट साइड नॉर्थ साइड पे ऊपर वाली साइड पे बात करें तो वहाँ पे एक सौ अस्सी फुट का रोड है। राइट साइड पे ईस्ट साइड पे इसके आपके चार सौ फुट का रोड है। लेफ्ट साइड पे इसके जो रोड बनता है उसकी तकरीबन रोड की विड्थ बनती है दो सौ बीस फुट, जिसमें पचास पचास फीट का कारपेटेड रोड है, बाकी लीनियर पार्क है बीच में एक सौ बीस फुट का। और उसके साथ बैक साइड पे बात करें तो बैक साइड पे दोनों जो सी ब्लॉक के साथ डिवाइडर रोड है उसकी विड्थ है एक सौ साठ फुट। तो एक सौ साठ फुट, दो सौ बीस फुट, एक सौ अस्सी फुट और चार सौ फुट की डिवीजन में आपका सेक्टर ई आता है। सेक्टर डी की बात करें तो ऊपर वाली साइड पे इसके नॉर्थ साइड पे जो रोड आती है उसकी विड्थ है एक सौ अस्सी फुट, लेफ्ट साइड पे इसके रोड की विड्थ है एक सौ अस्सी फुट, राइट साइड पे रोड की विड्थ है two twenty feet plus linear park, सौ फीट का रोड, पचास पचास फीट के दोनों लेन्स और सेंटर में एक सौ बीस फुट का लीनियर पार्क और बैक साइड पे एक सौ साठ फुट का रोड। तो location wise, accessibility wise definitely sector E को एडवांटेज हासिल है। नॉनदलेस फ्यूचर में जब सारा डेवलप हो जाएगा तो सेक्टर डी और सेक्टर ई का शायद इतना गैप ना रहे, लेकिन अभी आज की डेट में देखें तो दोनों में ज़मीन आसमान का गैप है। ज़मीन आसमान का गैप जो है वो in terms of development, sector E में जो डेवलपमेंट है वो आसमान पे है और सेक्टर ज़मीन जो डी है उसकी डेवलपमेंट ज़मीन पे है। तो इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल जो अभी आप फुटेज देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये लीनियर पार्क की फुटेज है। जब आप अभी जो मंदवाल रोड बना हुआ है, जो आपको पीछे बैकग्राउंड में नज़र भी आ रहा होगा एक रोड, ये रोड जो है पीछे मंदवाल एक गांव है जिसकी आबादी को कनेक्ट करता है। ये उसके बिल्कुल साथ जब निचली स्ट्रीट पे आते हैं तो शुरू में आपको जो स्ट्रीट मिलती हैं सेक्टर डी की, street nineteen, street eighteen, street seventeen and sixteen and fifteen, in street के साथ साथ आपका लीनियर पार्क है। राइट now जो वाटर टैंक और आपको जो एक जहाँ पे मशीनरी पार्क नज़र आ रही है, ये बिल्कुल लीनियर पार्क का स्टार्ट का एरिया है। यहाँ पे इसके साथ आगे जाके जो बिल्डिंग्स हैं दो बननी, उनमें एक बिल्डिंग जो होगी वो होगी हायर कॉलेज की और एक होगी जूनियर स्कूल की। अब वीडियो जहाँ से स्टार्ट हुई है, वीडियो स्टार्ट होते साथ ही बिल्कुल स्टार्ट में जो पॉइंट स्टार्ट किया था वो एक डिवाइडर पॉइंट था जो था between sector C and B to sector D and E. उस डिवाइडर पॉइंट पे भी एक ब्रिज बनना है, यानी एक ब्रिज बनना है इन सेंस कि वहाँ पे एक डिप्रेशन थी और डिप्रेशन को सोसाइटी ने फिल करके वहाँ पे प्रॉपरली ओवर ब्रिज बनाना है और उस ब्रिज से आगे कनेक्टिविटी मिलेगी। राइट now मैं सेक्टर डी और सेक्टर ई के बिल्कुल डिवाइडर रोड पे हूँ। आगे जहाँ पे आपको एक डिप्रेशन, जहाँ पे एक राउंड सा रास्ता नज़र आ रहा है, ये ब्रिज बनना है। राइट साइड पे सारी लैंड जो है वो सेक्टर डी की है।
याद रहे सेक्टर डी के सिर्फ शुरू की कुछ स्ट्रीट्स हैं जिसमें मैं पार्शियल स्ट्रीट की बात कर दूं, जिसमें आपकी लेन नंबर वन आती है जो पार्शली डेवलप्ड है, ब्राउन है, और street fourteen, street fifteen and street sixteen का पार्शियल पार्ट है, जो मतलब पूरी पूरी स्ट्रीट नहीं, पार्शियल पार्ट है, कह लेंगे ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट पार्ट है जो डेवलप्ड है। रिमेनिंग लैंड is litigated, यानी कि उस ज़मीन के बारे में अभी तक कुछ कंफर्म नहीं है कि सोसाइटी ने वहाँ पे डेवलपमेंट स्टार्ट क्यों नहीं की। और ओवरऑल जो है वहाँ पे आपको ग्रीनरी नज़र आती है, जैसे रॉ लैंड होती है ना, एक रॉ लैंड है जो आपको जिस पे मशीन लगी हो, ऐसे कटिंग हुई हो। ये ज़मीन पहले जो अभी देख रहे हैं आप, तो यहाँ पर मिट्टी की पहाड़ियाँ थी पहले, अभी आप देखते हैं तो आप उन पहाड़ियों को काट के बिल्कुल नीचे ले आया गया है, और नीचे लाने के बाद अभी जो एरिया है वो तकरीबन लेवल लैंड हो जाएगी। ये वाली ज़मीन जो होती है घर बनाने के लिए बहुत फेवरेट होती है, क्योंकि जब आप घर बनाते हैं तो आपको सिर्फ ढाई ढाई तीन तीन फुट खुदाई करनी है, और तीन सौ फुट खुदाई करने के बाद आप नीचे से राफ्ट निकाल लेते हैं, ऊपर निकाल लेते हैं घर, तो इसलिए उसकी कंस्ट्रक्शन में आपकी बचत काफ़ी ज़्यादा होती है। ऑन the counter side जो फिलिंग होती है, लेट से एक प्लॉट है उसमें पचास फुट सौ फुट की फिलिंग है, सौ फुट की फिलिंग में आपको पूरा वो सोसाइटी जब प्लॉट आपको हैंड ओवर करेगी, वो खड्डा नहीं हैंड ओवर करेगी, फिलिंग के साथ हैंड ओवर करेगी। लेकिन जब फिलिंग के साथ प्लॉट आपको मिलता है तो आपको उसमें पाइलिंग करनी पड़ती है, यानी कि आपको ज़मीन के अंदर सुराख करके, ज़मीन के अंदर सुराख होते हैं पचास से साठ फुट, सत्तर फुट, अस्सी फुट के, उनमें फिर आपको कंक्रीट प्लस आपको प्रॉपरली स्टील के साथ ना वहाँ पे प्रॉपरली बेस बनानी पड़ती है। ज़मीन वो बेस ऐसी बनती है कि वो ज़मीन पे आपका जो घर होता है वो अर्थक्वेक प्रूफ हो जाता है, अर्थक्वेक रेजिस्टेंट हो जाता है, seven point five, seven point eight का जो अर्थक्वेक होता है उसको बेयर कर लेता है। तो ये ओवरऑल दोनों में डिफरेंस होता है। अब सेक्टर डी में कुछ पार्ट ऐसा है जहाँ पे कटिंग है, कुछ पार्ट ऐसा है जहाँ पे फिलिंग है। मोस्टली सेक्टर ई का पार्ट जो है वो क्लियर है। अब सेक्टर ई में जो सात मरला के प्लॉट आते हैं, सात मरला के प्लॉट जो सेक्टर ई में नीचे वाली साइड पे आते हैं, उनकी लैंड जो है वो थोड़ी सी लिटिगेटेड है, उनमें अभी काम नहीं हुआ। If I am being precise, street six, street five, street four, street three, street two, street one, lane one, lane two, ये जो लेन्स हैं इनके जो प्लॉट्स हैं वो आपके सामने I don't have to express या एक्सप्लेन it again कि वो अभी किस तरह से है। जब फ्यूचर में डेवलप होगा वो एरिया तो मैं इंशाल्लाह आपको उसके हवाले से एक्सप्लेन कर दूंगा। राइट now दोबारा मैं थ्री सिक्सटी व्यू के साथ, यानी कि जहाँ से उन्होंने फ्लाई किया था, और दोबारा उसी लीनियर पार्क वाले रोड पे आ गए हैं। लीनियर पार्क जो है, यहाँ से आपको थोड़ा सा आइडिया हो रहा होगा सेक्टर डी का जो पार्ट, पार्शियल पार्ट ब्राउन हुआ है वो कौन सा है। पीछे आपको जो एक रोड नजर आ रहा है, रोड से परली तरफ जो लैंड नजर आ रही है वो सारी लैंड जो सेक्टर बी की है, बी फॉर ब्रावो। अब जो सेक्टर डी की लैंड है उसमें अभी तक लिटिगेशन मौजूद है, उसमें जब लिटिगेशन क्लियर होगी तो जाहिर सी बात है सोसाइटी की यहाँ डेवलपमेंट की पेस है उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको नज़र आएगा। राइट ना वो डिफरेंस आपको फील नहीं होता, लेकिन फ्यूचर में जाकर डेफिनेटली वो डिफरेंस आपको बहुत ज़्यादा फील होगा। अगर हम बात करें मेन जहाँ पर सेक्टर डी और सेक्टर बी आपस में डिवाइड होते हैं उस जगह की बात करें तो उस एरिया का नाम जो बनता है वो बेसिकली एक डिवाइडर रोड है। डिवाइडर रोड है जिसमें सेंटर में पार्क है, राइट साइड और लेफ्ट साइड जो वो रोड्स हैं। मोस्टली इसकी जो रोड की विड्थ मेंशन है वो एक सौ साठ फुट है। एक सौ साठ फुट मीन्स के वॉल टू वॉल डिफरेंस, यानी सेक्टर ई का जो आखिरी स्ट्रीट वन प्लॉट नंबर बनता है, स्ट्रीट वन जो बनती है उस स्ट्रीट से लेके जो स्ट्रीट वन बनती है कनाल के प्लॉट की सेक्टर सी की, इन दोनों के दरमियान एक सौ साठ फुट का डिफरेंस होगा। बीच में मेरे ख्याल से सोसाइटी फिफ्टी फिफ्टी रोड का पार्क रोड दे देगी और सेंटर में साठ सत्तर फीट वाइड ना एक पार्क दे देगी। तो ये ओवरऑल डायमेंशन होगी। राइट now अभी जो आप स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये लीनियर पार्क के दरमियान की फुटेज है और जहाँ पे आपको डिगिंग नज़र आ रही है इस राउंड अबाउट के साथ, ये मिनी मार्केट का प्लॉट है, यानी कि यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से एक, एक छोटी सी मार्केट बनाई जाएगी। जो भी ओवरसीज सेंट्रल के मेंबर आने वाले दिनों possession अप्लाई करेंगे और आके यहाँ रहेंगे, उनको डेफिनेटली इस मार्केट की एक्सेसिबिलिटी होगी। राइट now जो स्क्रीन पर फुटेज आप देख रहे हैं ये सेक्टर ई की फुटेज है जो 400 फुट रोड के बिल्कुल साथ है और 400 फुट रोड के ऑपोजिट साइड पे सेक्टर जी है, जी फॉर गवर्नमेंट। अब इस सेक्टर की स्ट्रीट्स की बात करें जहाँ पे आपको अब यहाँ पर क्लियरली नजर आ रहा होगा, जो मैंने पहले कटिंग वाली बात की थी ना, ये मिट्टी के पहाड़ हैं जिनको भी काटा जा रहा है, यहीं प्रॉपरली यहाँ पे मशीनरी लगा के काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंस आता है कटिंग में। लेकिन ये जो एरिया है जो आपको ब्राउन हुआ एरिया नज़र आ रहा है, अगर मैं स्ट्रीट्स की बात करूँ, street, street seven, street eight, street nine, street ten, street eleven, street twelve, street thirteen, fourteen and आगे जाके सेक्टर लिंक रोड आता है, फिर पार्क आता है, उससे आगे का एरिया जो राइट now footage देख रहे हैं। और दोबारा वापस जो 400 फुट रोड आपको नज़र आ रहा है, इसके सेंटर में मेट्रो लेन है और दोनों साइड पे फाइव फाइव लेन के रोड्स बन गए और थ्री थ्री लेन लेन के सर्विस रोड अभी बनना बाकी है। अब चलते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है गूगल अर्थ लोकेशन। वहाँ से मैं अभी तो फुटेज आपने देखी है, ये सिर्फ उन मेंबर्स को आइडिया होगा जिनकी ऑलरेडी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट पार्कड है। याद रहे कि इसमें कोई सेल अपील नहीं है, हम आपको कुछ बेच नहीं रहे। This is just for the understanding of those people जिनके ऑलरेडी पैसे यहाँ पे लग चुके हैं, उनको अपनी इन्वेस्टमेंट का फॉलोअप मिल सके कि उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ पे स्टैंड करती है। उस हवाले से याद रहे कि एट जुलाई की अपडेटेड फुटेज है, तो उसको आप अपने लिहाज से देख लीजिएगा। जब भी आपको ये वीडियो अपलोड होगी ज़ाहिर सी बात आपको आइडिया हो जाएगा कि एट जुलाई को ये एरिया कैसा दिखाई देता था। लेटेस्ट स्टेज पे जो चीज़ें डेवलपमेंट होंगी इंशाल्लाह मैं आगे जाके ऐड कर दूंगा। चलते हैं जी गूगल अर्थ लोकेशन पे और वहाँ पे डिस्कस करते हैं कि सेक्टर डी और सेक्टर ई में मेन चीज़ें क्या आती हैं। मैं हर चीज़ एक्सप्लेन करूँगा, स्ट्रीट वाइज हर चीज़ एक्सप्लेन करूँगा ताकि हर बंदे को अच्छा आइडिया मिल सके कि उनकी इन्वेस्टमेंट कैसे कहाँ पे स्टैंड करती है। इस वक्त हम स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं और मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली वो इन दो सेक्टर्स के हवाले से है जिनका नाम है sector D and sector E. अब मैं शुरू में मास्टर प्लान पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक्सप्लेन करूँगा कि सेक्टर डी और सेक्टर ई की इंटरचेंज से डिस्टेंस एंड लोकेशन। बाकी उसके बाद मैं आपको दोनों सेक्टर का स्ट्रीट वाइज रिव्यू दे दूँगा, किस स्ट्रीट में क्या एक्सेस बनती है, क्या अच्छी बात है, क्या बुरी बात है। मैं ट्राई करूँगा जितना डिटेल्स एक्सप्लेन करूँ। याद रहे कि हमने सारा ओवरसीज सेंट्रल जो 2020 में बेचा हुआ है, उन्नीस और बीस में। तो इस वीडियो में हम आपको कोई सेल्स पिच नहीं दे रहे कि आपने ये चीज़ खरीदी है तो ये फ़ायदा होगा। ये सिर्फ उन मेंबर्स के लिए वीडियो है जो ऑलरेडी प्लॉट परचेज कर चुके हैं। ये जितनी मैं एफर्ट कर रहा हूँ ये वीडियो बनाने में, डेफिनेटली पहले बनाने में वीडियो और फिर उसके बाद सारी पोस्ट प्रोडक्शन में वॉइस ओवर करने में हमारा जो काफ़ी टाइम लगता है। तो अगर आपको ये एफर्ट अच्छी लगे तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें ताकि आने वाले दिनों में हम इसी तरह मज़ीद वीडियोज़ पर काम कर सकें। सबसे पहले देखते हैं जी कि ओवरसीज़ सेंट्रल का हम डिस्टेंस इन दोनों ब्लॉक का from the interchange. Right now अगर आप 180 फुट रोड से एक्सेस लेते हैं तो 180 फुट रोड से एक्सेस पॉइंट जो डी ब्लॉक का बनता है that is around 2.28 kilometre, जो कि ऑलमोस्ट समझ लें कि इंटरचेंज के ऊपर ही बैठे हैं आप, यानी कि इससे ज़्यादा इससे ज़्यादा नज़दीक नहीं बन सका। ढाई किलोमीटर का डिस्टेंस अगर मैं काउंट करूँ तो ये ढाई किलोमीटर जो है ये बिल्कुल वो हैं जहाँ से अभी ये रोड बना नहीं है, जो रिंग रोड का पार्ट है, पार्शियल पार्ट एफ ब्लॉक के साथ है जो मिसिंग है आपको नज़र आ रहा है। तो जब ये रोड सोचें कंप्लीट होगा तो इस जगह पे कितनी ज़्यादा इसकी एक्सेस आसान होगी दोनों ब्लॉक की। तो अगर 5 मरला और 7 मरला की कटिंग्स है तो मेरा नहीं ख्याल है कि इससे फेवरेट जगह आपके लिए हो सकती है। लेकिन साथ ही मसला ये आ जाता है कि इस जगह पे डी ब्लॉक की लैंड की लिटिगेशन, वो हम आगे जाके एक्सप्लेन करता हूँ। अब ये हो गया डी ब्लॉक की एक्सेस। अगर मैं डी ब्लॉक तक ही आना चाहूँ from main four hundred feet road तो उसका डिस्टेंस कितना बनेगा, पहले वो भी डिस्कस कर लेते हैं। अगर 400 फीट रोड से आते हैं तो सबसे पहले दिस इज़ इंटरचेंज. अगर 400 फीट रोड से एक्सेस लेते हैं आप ब्लॉक तक तकरीबन सवा तीन किलोमीटर, जो कि फिर भी ज़्यादा लंबा चौड़ा रूट नहीं बनता। अब ये रोड इसमें भी थोड़ा सा पार्ट लिटिगेटेड है, रोड नहीं बना, लेकिन फ्यूचर में जब सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा तो इस जगह पे आपको सवा तीन किलोमीटर और सवा दो किलोमीटर, आई होप मेंबर समझ रहे होंगे कि जिनकी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी मौजूद है। अब देखते हैं जी सेक्टर ई की तरफ आते हैं। रिंग रोड से अगर सेक्टर ई की तरफ आप आते हैं तो सेक्टर ई का जो डिस्टेंस बनता है, मैं अच्छा मैं जब भी ब्लॉक का कोई ये डिस्टेंस नोट करता हूँ, मैं ब्लॉक का स्टार्टिंग पॉइंट नोट करता हूँ, कोई स्पेसिफिक प्लॉट से मैं डिस्टेंस नोट नहीं करता। यानी ब्लॉक का स्टार्टिंग पॉइंट ये बनता है। फॉर एग्जांपल इस केस में मैं सेंट्रल का स्पेसिफिकली मैप भी साथ ऑन कर लूँ ताकि ज़्यादा क्लियर हो सके मेम्बर को। अब जैसे इस केस में जो पहला प्लॉट बनता है यहाँ पे मेन रोड पे स्ट्रीट नंबर 21 तक आता है, मैं यहाँ तक नोट कर रहा हूँ। यहाँ तक अगर आते हैं तो आपका डिस्टेंस बनता है 2.55 kilometre from 180 feet wide road. अगर आप दूसरी साइड से आते हैं, फॉर एग्जांपल आप 400 फुट रोड से आते हैं, मैं वो भी दिखा देता हूँ आपको। अगर 400 फुट रोड से आप इस पॉइंट पे एक्सेस लेते हैं तो आपका डिस्टेंस जो बनता है that is around one second, मैं ज़रा करेक्शन कर लूँ इसकी। ये जो डिस्टेंस बनता है आपका that is 2.93 kilometre. ढाई किलोमीटर या तीन किलोमीटर को डिस्टेंस नहीं होता अगर देखा जाए एक्चुअली फैक्ट्स एंड फिगर के मुताबिक, लेकिन फिर भी स्मार्ट सिटी में आपको जिस जगह प्लॉट की लोकेशन है या लोकेशन है, डेफिनेटली लॉन्ग रन में जाकर उसका बहुत ज़्यादा एडवांटेज होगा। अब डिस्कस कर लेते हैं जी ब्लॉक की हर एक चीज़ को। स्टार्ट करते हैं हम सेक्टर ई से, क्योंकि ई का ब्लॉक ज़्यादा डेवलप्ड है तो इसलिए हम उसको पहले डिस्कस कर लेते हैं। ई ब्लॉक में याद रहे, ये ई ब्लॉक का मैप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो पहले ई ब्लॉक की चार साइड्स, ई ब्लॉक की चार साइड्स की बात करें, ऊपर वाली साइड पे नॉर्थ साइड पे देखें तो एक सौ अस्सी फुट रोड, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की थी। ईस्ट साइड पे यानी राइट साइड पे जो है इसके 400 फुट रोड, अब मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इस साइड पे जो रोड है उसकी विड्थ बनती है 50 फुट जमा 50 फुट जमा 120 फुट लीनियर पार्क, तो 220 फुट की ये रोड बनती है या एरिया बनता है, यानी कि plot number linear park road plot number 21 to linear park road plot number 21, इस साइड पे ये डिस्टेंस आपको 220 फुट है। तो इससे आप आइडिया लगा लें कि अंदर जो चीज़ें बनती हैं 50 फीट रोड एंड सेंटर में आपका ये लीनियर पार्क आ गया। अगर हम बात करें इसकी, आपकी नॉर्थ साइड होगी, ईस्ट साइड होगी, साउथ साइड होगी। अब आते हैं इसकी, सॉरी वेस्ट साइड होगी, साउथ साइड पे। साउथ साइड पे जो ब्लॉक डिवाइड होता है इस रोड की विड्थ है 160 फुट, यानी जो सेक्टर सी और सेक्टर ई को डिवाइड करता है रोड, उसकी विड्थ है 160 फुट। अब आते हैं जी स्पेसिफिक प्लॉट्स पे।
ये हम आगे स्ट्रीट नंबर वन मेन रोड की पहले बात करें, मेन रोड की बात करें तो मेन रोड के नीचे आपको जैसे मैंने पहले बात की थी सात मरला के जो प्लॉट हैं वो मोस्टली इस एरिया में लिटिगेटेड हैं। ये वाला एरिया जो है सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है, इस पर डेवलपमेंट नहीं हो रही। एटलीस्ट ये मैं नहीं कंफर्म कर सकता मौजूद है कि नहीं, बट डेवलपमेंट नहीं हो रही, तो आप यहाँ से जो भी अंडरस्टैंडिंग है इसकी लगा लें, ठीक है। ये वाला एरिया जो है अभी तक वो ग्रीन है, तो बाकी जब आगे काम होगा। स्ट्रीट वन पे आ जाएँ, ये भी ऐसी है ग्रीनरी, मैं देखूँ इसके हो जाए। ये जो मिट्टी के पहाड़ हैं, शायद there is a possibility कि सोसाइटी ने यहाँ पे कटिंग को लेटर स्टेज पे रखा हो कि मुश्किल हो टेरेन यहाँ पे। राइट now हमें नीचे जो चीज़ नज़र आती है वो इस तरह की चीज़ नज़र आती है एक्चुअल ग्राउंड पे खड़े होकर। तो जब चीज़ें डेवलप होंगी, बेहतर होंगी, तो डेफिनेटली हम इससे बेहतर अंडरस्टैंडिंग लगा सकेंगे। मैं बात कर रहा हूँ एट्थ ऑफ जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की। गूगल अर्थ पे जो इमेजेस हैं मेरे पास वो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की अपडेटेड नहीं है, बट आपको इससे लास्ट इमेजेस जो गूगल अर्थ पे पड़ी हुई हैं वो पड़ी हुई हैं दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू की। तो ये दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू की इमेजेस हैं, जब मज़ीद बेहतर होंगी। याद रखें कि एक्चुअल ग्राउंड भी आज ऐसा ही है, यानी ये जो एरिया है अभी तक वैसे का वैसा दिखाई देता है। फ्यूचर में जब इसमें मज़ीद डेवलपमेंट होगी तो इंशाल्लाह मैं आपको मज़ीद गाइड कर दूंगा। अब आते हैं स्ट्रीट नंबर टू पे। स्ट्रीट नंबर वन का मैंने आपको बता दिया। स्ट्रीट नंबर टू पे plot number one to plot number twenty four सारा एरिया वैसे ही बनता है तकरीबन ऑलमोस्ट, लेकिन ये है अच्छा एलिवेटेड। बल्कि ज़्यादा डिटेल में स्ट्रीट वाइज क्या जाऊँ बहुत लेंथी वीडियो हो जाएगी। वन टू थ्री फोर ये जो स्ट्रीट्स हैं, ये स्ट्रीट फोर तक इन वाले एरिया के नीचे जो है लैंड जो है वो अभी तक क्लियर्ड नहीं है। और लेन वन जो लेन टू है, इस तरफ मैंने बताया था लेन वन की लैंड क्लियर्ड है एंड इस तरफ जो लेन सॉरी नॉन क्लियर्ड है एंड इस तरफ जो है पार्ट वो क्लियर्ड है, क्योंकि इस रोड से हम गुजर के अभी कम्यूट करते हैं, ये रोड बना हुआ है, ठीक है। यानी अगर आप जाते हैं साइट पे तो आपको ये जगह से गुजरते हुए, अभी गूगल पे तो इमेजेस अपडेट नहीं हुई, लेकिन आपको ये आइडिया मिल रहा होगा ये रोड है, ये जो रास्ता नज़र आ रहा है ना, ये रोड और ये रोड के दरमियान में लीनियर पार्क है, तो आपको यहाँ से अच्छा आइडिया मिल जाएगा। आप चलें जी स्ट्रीट सिक्स पे। स्ट्रीट सिक्स से ऑनवर्ड जितनी लैंड आती है आपकी सारी क्लियर्ड है, मतलब कहीं ऐसे लिटिगेटेड नहीं है, मैं दिखा भी देता हूँ। Street seven, street eight, street seven वाले देख लें सारी, पहले पार्शियल पार्ट ये वाला जो है सारा पार्ट नॉन डेवलप्ड है और स्ट्रीट एट का भी ये वाला पार्ट नॉन डेवलप्ड है। अब आ जाएँ, मैंने मिस्टेकनली कह दिया था डेवलप्ड है लेकिन ये नॉन डेवलप्ड है, ठीक है। Street number nine ten eleven, street number nine ten eleven के नीचे आपको प्रॉपर जो ब्लेड फिरे हुए नज़र आते हैं, मशीनरी प्रॉपरली नज़र आती है कि यहाँ पे काम हो रहा है, तो ये वाला एरिया क्लियर्ड है। आगे चलते हैं स्ट्रीट ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन एंड ये क्या नाम है रोड का, मैं मैप पे देख लूँ, सेक्टर लिंक रोड, ये वाला जो एरिया है ये सारा एरिया जो यहाँ से लेके स्ट्रीट नाइन से लेके स्ट्रीट नाइन से लेके सेक्टर रोड तक तमाम लैंड क्लियर्ड है। इवन दो जो इस तरफ वाले प्लॉट हैं, जो वाटर बॉडीज़ का सर्कल सा बना हुआ है, यानी कि जहाँ से हम गुजर के जाते हैं, जहाँ भी एक ब्रिज बन रहा है अभी सोसाइटी की तरफ से। राइट now ये जो वाटर बॉडी है, जहाँ से मैंने वीडियो स्टार्ट की थी वो ये वाली वाटर बॉडी थी, ठीक है। इसके साथ एक ब्रिज बन रहा है और इस वाटर बॉडी के अंदर जो प्लॉट आते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, अब ये वाली जो लेन है स्पेसिफिकली प्लॉट नंबर ये फोर्टी टू है, forty one, forty, thirty nine, thirty eight, thirty seven, thirty six, thirty five, plot number Thirty five, thirty six, thirty seven और उससे पीछे तकरीबन आठ से दस प्लॉट ये पानी के अंदर हैं। तो फ्यूचर में इसको फिलिंग करके इसके प्लॉट बनाए जाएंगे। तो जहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन होगी, मैं किसी को डिसहार्ट नहीं करना चाहता, बट अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी है। यहाँ से अंदाज़ा लगा लें, ये प्लॉट है, लाइक पानी के अंदर फ्लोटिंग प्लॉट है यार। खैर बेटर लेट देन नेवर, जिनके प्लॉट्स हैं डेफिनेटली वो अगर उसको उनका कंसर्न है, मेरा कंसर्न नहीं है, मैं सिर्फ एक्सप्लेन कर सकता हूँ। मैंने याद रखा कि इसमें कोई सेल परचेज नहीं है। This is video just for the members के जिन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखी है capital smart city में, तो they should get a follow up कि उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। At least I am doing the effort कि उनको पता चल सके। आ जाते हैं जी स्ट्रीट आगे सेवन Marla वाले प्लॉट पे, स्ट्रीट पंद्रह, स्ट्रीट सोलह, स्ट्रीट सत्रह, सॉरी पाँच Marla ही, स्ट्रीट फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, इन स्ट्रीट्स पे अगर जाते हैं तो यस एवरीथिंग is cleared, कोई चीज़ इसमें ऐसी नहीं है जो लिटिगेटेड हो, सारा पार्ट बिल्कुल क्लियर्ड है। आगे आ जाते हैं जी सेवन Marla वाले प्लॉट्स पे। इन सेवन Marla प्लॉट्स की मंदवाल रोड के, ये मंदवाल रोड है सेंटर से गुजर रहा है, ये पब्लिक रोड है। पब्लिक रोड से लेफ्ट साइड पे जितने प्लॉट्स हैं इसमें लेन फाइव है, लेन फोर है और लीनियर पार्क रोड है। I think सारी क्लियर्ड है। अब मंदवाल रोड से ऑपोजिट साइड पे जाते हैं तो ये पार्ट है ब्राउन हुआ हुआ है, ठीक है, लेकिन अब इसमें वो है कि जैसा स्ट्रीट्स का वो होता है ना, ब्राउनिंग हुई है, लेकिन उस तरह से इसको ब्राउनिंग अब ब्राउनिंग कह सकते हैं, पर ब्राउनिंग नहीं भी है ये, क्योंकि देखिए थोड़े से पार्ट पे सोसाइटी ने ज़ाहिर सी बात है लैंड तो प्रोक्योर्ड है, वरना उसकी लैंड पे आप जाकर मिट्टी कैसे फेंक सकते हैं। तो ये वाला पार्ट अभी बाकी है, इसको डेवलप नहीं किया गया, तो मतलब ये फिफ्टी फिफ्टी कह लें इसको। अभी मुझे इसका कंफर्म नहीं कुछ भी, जब लेटेस्ट स्टेज पे कुछ कंफर्म होगा तो इंशाल्लाह मैं आपको अपडेट कर दूंगा। राइट now ये कुछ इस स्टेटस में दिखाई देता है। I hope, uh, तमाम मेंबर्स के सेक्टर ई को लेकर जितने कंसर्न्स होंगे वो एड्रेस हो गए होंगे। और इस पर दूसरी जो चीज़ें बनती हैं मैं वो भी एक्सप्लेन करता हूँ थोड़ी सी। मेन बुलेवर्ड फेसिंग जितने कमर्शियल हैं, these are eight marla commercials, forty by forty five के प्लॉट हैं, स्क्वायर यार्ड में दो, दो सौ स्क्वायर यार्ड और मरलों में आठ Marla का प्लॉट है। एंड बैक साइड पे जो प्लॉट है सारे चार Marla के प्लॉट हैं, थर्टी बाई थर्टी के प्लॉट हैं, हंड्रेड स्क्वायर यार्ड ये चार Marla. अब इनमें जितने प्लॉट हैं इनकी अगर बात करें तो यहाँ पे चार सौ फुट जो रोड है वो तकरीबन तमाम प्लॉट्स को यहाँ तक specifically do remember this point कि इस पॉइंट तक कितनी कौन सा प्लॉट बनता है। इसमें सेक्टर सी का स्टार्टिंग पॉइंट है, सेक्टर ई, ई के सामने जितने प्लॉट हैं ये सारे के सारे प्लॉट हैं, हंड्रेड परसेंट इनमें क्लियरेंस है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं वो ऑलरेडी डेवलप्ड हैं, उनके सामने रोड जो है वो बन चुका है। अभी गूगल अर्थ पे इमेजेस उस तरह से अपडेटेड नहीं है, but better late than never, कुछ ना कुछ तो है ना। तो ये जो प्लॉट आपको नज़र आ रहे हैं चार सौ फुट रोड पे सारे डेवलप्ड हैं। अब अगर बात करें इसके पीछे चार Marla वाले भी, तो सेम गोज फॉर this, वो भी सारे डेवलप्ड हैं और उनको भी ऐसा कुछ ज़्यादा टाइम नहीं है possession में। तो अब आ जाते हैं पीछे हम डी ब्लॉक की तरफ। अब मैं डी ब्लॉक का स्टार्ट से अगर स्टार्ट करूँ तो जो आपका मेन रोड बनता है वन सिक्सटी फीट वाइड, इस पर अगर नीचे आप ग्राउंड की रियलिटी देखें तो one sixty feet wide road में जो सात Marla के प्लॉट हैं शुरू में, ये जो सात Marla के प्लॉट हैं, lane two, lane three and lane one यही होगी, और street one, street two, street three, ये वाला जो एरिया बनता है, एक पॉकेट है छोटी सी जो ब्राउन हुई है, ये पॉकेट आगे एक्सटेंड होती है किस पॉइंट तक, ये जो ये लाइन है इस स्ट्रीट का नाम बनता है, आप स्ट्रीट मैप पे देख लें, ये स्ट्रीट फाइव तक। ये जो पॉकेट है जिसमें शुरू में पाँच Marla सात Marla के आते हैं, street three, street four, street five, ये वाला पार्ट जो है बिल्कुल क्लियर्ड है, यानी कि इसमें प्रॉपर आपको ये शेप नज़र आती है। मसला जो शुरू होता है वो आगे शुरू होता है डी ब्लॉक का, यानी इससे आगे देख लें तो आपकी जो स्टेटस है लैंड का, street six, street seven, street eight, street nine, street ten, street eleven, street link road, sector link road, street fourteen, eleven, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sorry sector road fourteen, fifteen, fifteen से आगे आ जाएं street sixteen, street seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, street twenty three तक। यस, मोस्टली पार्ट आपको फिज़िकली मुझे कुछ I think so कहने की ज़रूरत नहीं है। I hope everyone can understand कि यहाँ पे स्टेटस क्या है। इसमें सिर्फ ये वाली साइड पे जो रिंग रोड का एक पॉइंट है, ये जो पार्ट है इस पर काम हो रहा है, ठीक है, जो बेसिकली सेक्टर्स बी और डी को डिवाइड करता है रोड, वो एरिया में काम हो रहा है। बाकी जो काम है वो अभी बाकी है इस तरफ, ठीक है। अब आ जाते हैं जी ओवरऑल एलिवेशन पे ब्लॉक की, कि ये दोनों ब्लॉक दिखाई कैसे देते हैं। सेक्टर डी की अगर बात करें एलिवेशन की, तो सेक्टर डी में शुरू वाले जो प्लॉट हैं ये ये स्लोप के प्लॉट हैं, और ये इस साइड पर नीचे लेन स्ट्रीट वन जो है ये डिप्रेशन की तरफ आ जाती है, ठीक है। डिप्रेशन इस तरह से आ जाती है क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत प्रॉपर वाटर बॉडी भी नज़र आती है। तो ये साइड इतनी एलिवेटेड नहीं है, बट कुछ ना होने से कुछ बेहतर है। जो ये इससे आगे की स्ट्रीट्स हैं ये सारी जो है मतलब ये एलिवेशन अच्छी है, जहाँ पे स्ट्रीट की अगर मैं बात करूँ कौन सी स्ट्रीट बनती है, ये बनती है यहाँ पे street ten, street nine, street eleven, इनकी एलिवेशन बहुत अच्छी है। फिर स्ट्रीट ट्वेल्व और थर्टीन में शदीद डिप्रेशन है। आपको थोड़ा एक ये स्लोप्स आपको जो नज़र आ रहे हैं, मतलब आप समझ लें कि यूँ देख लें आप कि ये जो स्लोप्स नज़र आ रहे हैं बेसिकली ये खड्डे हैं और ये पहाड़ियाँ अंदाज़ा लगा लें कि मतलब ये पहाड़ी इस खड्डे में फिट हो सकती है, मतलब इस तरह के स्लोप्स हैं यहाँ पे। मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहता कि मेंबर्स ऐसी बात है कि जिनके प्लॉट्स हैं यहाँ पे they will get डिसहार्ट, तो मैं ज़्यादा खुल के एक्सप्लेन नहीं करता। बट यहाँ पर ज़ाहिर सी बात है बहुत सी बातें ऐसी हैं जो डिस्कस करने वाली हैं जो हम पब्लिकली डिस्कस नहीं कर सकते, तो let's not go into those things. अच्छा, बस शुरू में जो समझ आने वाली बात थी कि ये वाला पार्ट है जो क्लियर हो गया है और बाकी जो जो पार्ट है मोस्टली पार्ट लिटिगेटेड है, इसमें ऐसा दो दो राय नहीं है। तो I hope everyone understand itself कि यार ये चीज़ें कहाँ पे स्टैंड करेंगे फ्यूचर में जाके, इसकी साइड कितनी बेहतर होगी। अच्छा, ये लीनियर पार्क रोड पे कुछ प्लॉट्स हैं, प्लॉट नंबर कह लें कि अगर ये वन है प्लॉट नंबर, क्योंकि मैप यहाँ पे मेरे पास ये भी इस तरह से सेंट्रल क्लियर नहीं है, मैं बल्कि इनफैक्ट दूसरा जो पीडीएफ मैप है वहाँ से देख के बताता हूँ आपको। लीनियर पार्क रोड पे जो डी ब्लॉक को डिवाइड करता है उस रोड का नाम है लीनियर पार्क रोड, और plot number seventy eight to one zero two plot number है यहाँ पे। ये सेवेंटी एट है प्लॉट नंबर और वन ज़ीरो टू है। Seventy eight, seventy nine, eighty, eighty one, eighty two, eighty three, eighty four, eighty five, eighty six, eighty seven ये डेवलप्ड है एंड डेवलप्ड इन के ब्राउन है, ठीक है। ये मतलब ये किसी की ज़मीन पे तो मिट्टी नहीं फेंक सकते, अपनी ज़मीन ही होगी। बाकी आगे ये वाला पार्ट शायद से पता अंडरस्टैंड कर सकते हैं, और पीछे वाला जितना पार्ट है including this area, this area, मतलब यहाँ पे अभी मशीनरी की मूवमेंट नहीं हुई। अब देखिए मशीनरी जहाँ मूव करती है, फॉर एग्जांपल ये लैंड देख रहे हैं, लग रहा है ये ब्राउन लैंड है, लेकिन एक्चुअली ये बंजर ज़मीन है। ज़मीन जो ब्राउन होती है वो इस तरह की होती है, इस शेप में। ब्राउन ज़मीन इस शेप में आती है और बंजर ज़मीन इस शेप में, और जो बिल्कुल ही रॉ लैंड होती है वो इस शेप में आती है और इस शेप में आती है। तो ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए था कि ये सेक्टर डी में इस वक्त जो डेवलपमेंट है वो कुछ इस तरह से स्टैंड करती है। अब आते हैं जी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे, जहाँ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो मेंबर्स के डिस्कस करने के लिए। अब यहाँ पे अगर बात करें कि लिविंग पॉइंट ऑफ से कैसा होगा, तो आपको मैंने बता दिया कि सवा दो किलोमीटर आप इंटरचेंज से दूर बैठे हैं, जामिया मस्जिद आपके बिल्कुल सामने है, गोल्फ कोर्स आपके रोड के बिल्कुल अपोजिट साइड पे है, और लेक व्यू कमर्शियल्स यहाँ पे आते हैं, एक जो मरकज़ बनेगा चार सौ फुट रोड बिल्कुल उसके ऊपर है, एंड इस तरफ भी एक सौ अस्सी फुट रोड के ऊपर कमर्शियल्स हैं। तो सेंटर में लीनियर पार्क है। तो अगर पार्क दोनों ब्लॉकों में पार्क की बात करूँ तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ पार्क हैं जो सेक्टर पार्केट हैं, जो अंदर के पार्क हैं छोटे, नौ पार्क्स हैं। बहुत बड़ा नंबर है नौ पार्क्स का, मतलब आबादी देखें ज़्यादातर दो हज़ार या तीन हज़ार प्लॉट होंगे तो उनके लिए नौ पार्क्स तो छोटे छोटे हैं। बाकी जो लीनियर पार्क हैं, अगर लीनियर पार्क की मैं लेंथ मेजर कर लूँ कि लेंथ और विड्थ, अब ये मीटर्स में होगी तो उस तरह से क्लियर नहीं हो पाएगा। सौ मीटर, सौ इंटू वन मीटर में तीन सौ फीट होते हैं I guess, यहाँ तीन सौ फीट का विड्थ है, मतलब ये तो बहुत ज़्यादा विड्थ होती है, मतलब एटी मीटर्स या zero point zero eight metre, eighty metres बनते हैं। तो I think काफ़ी बड़ा नंबर है एटी मीटर्स, बल्कि मैंने सही, बल्कि दोबारा से मेजर करता हूँ। इस लीनियर पार्क की अगर विड्थ की बात करें that is zero point zero eight metres, it means कि अस्सी मीटर का ये पार्क है। अस्सी मीटर को आप तीन से मल्टीप्लाई कर लें तो, या गूगल पर चेक कर लें कि मीटर में कितने फीट होते हैं, तकरीबन आपका जो, बल्कि फीट में जाकर देखता हूँ, अगर फीट में आ जाए दो सौ पचास फुट, मैं दो सौ बीस फुट एक्सपेक्ट कर रहा था, तो दो सौ पचास फुट का ये लीनियर पार्क है जो कि बहुत बड़ा नंबर है। अच्छा जी, अगर इसकी लेंथ की बात करें जो दोनों सेक्टर के दरमियान पार्क आता है तो उसकी लेंथ कितनी बनती है, अच्छा जी, मीटर्स में देखते हैं पैंतीस सौ फुट बन रहा है और किलोमीटर्स में देखें around one kilometre. Good grace of God, like I think 1.1 kilometre लंबा पार्क, 250 फुट चौड़ा पार्क, क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर आपने उन्नीस लाख पचास हज़ार रुपये दिया हुआ है और बदले में आपको ये फैसिलिटीज़ मिल रही है। I think so कि इसमें कोई दो राय नहीं है कि आपको जो प्रोडक्ट्स मिलेंगी फ्यूचर में जाके जो डिलीवर होंगी, डेफिनेटली आपने जिसका उसके लिए जो चीज़ें पे की हैं उससे तो बहुत ज़्यादा है मेरे ख्याल से। I could be wrong because I people think I am a bit biased towards capital smart city, but the matter of fact is कि capital smart city में बाइस्ड होना आपका बनता है, क्योंकि इनकी जो देखें कोई भी एक चीज़ ना, मैं एग्जांपल देता हूँ छोटी सी, ठीक है, कोई भी चीज़ जो आपको capital smart city मिलेगी ना, जो कमिटमेंट है उससे हट के नहीं होगी। अब ये देखें, ये रोड है, इसकी गूगल अर्थ पे इतना क्लियर मैप नहीं है, but for your understanding one two three four five, ये फाइव लेन्स रोड है, ठीक है। अब five lane metro lane and five lane, ये बन गया आपकी बारह लेन्स, तीन लेन्स, तीन लेन्स, छः लेन्स, तो बारह छः अठारह। यही चीज़ कमिटमेंट की गई थी डे वन से कि एटीन लेन मेन बुलेवर्ड होगा तो एटीन लेन मेन बुलेवर्ड ही है। अगर कमिटमेंट की गई थी कि चार सौ फुट का रोड होगा तो चार सौ फुट का रोड ही है। उसमें ऐसा सोसाइटी ने कोई दो नंबरी नहीं की कि आप दिखाते कुछ हैं, मतलब दिखाते सज्जी हैं मारते खब्बी हैं, वो वाला सिस्टम नहीं है। जो चीज़ सोसाइटी ने कमिटमेंट की है बाय गॉड उन्होंने अपनी दे ट्राई टू मतलब fulfil their commitment the best of the best of their possible way, कि जितना वो पॉसिबल तरीके से अपने कमिटमेंट को ऑनर कर सकें, उस तरह से यहाँ पे ऑनर हुआ कमिटमेंट का। कि यहाँ पे आपको बंदा ये नहीं कह सकता यार कि मेरे साथ ज़्यादती होगी, मैंने capital smart city में प्लॉट खरीदा। मेरा ख्याल है capital smart city ने हर एक बंदे को ओवर लाइक जो प्रोडक्ट डिलीवर करनी है, अभी याद रखिए प्रोडक्ट डिलीवर नहीं हुई, प्रोजेक्ट का वैसे तकरीबन अब चौथा पाँचवा साल है, पाँचवें साल में अब तक जो प्रोजेक्ट में चीज़ें डिलीवर हैं वो ईस्ट में डिलीवर है, यहाँ इसमें सितंबर में यहाँ भी स्टार्ट हो जाएगा। बट मैटर ऑफ फैक्ट is कि जो प्रोडक्ट हमने दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में सेलिंग स्टार्ट की, दो हज़ार तेईस में आके आज उसका मैप पे हम ये चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं कि इमेजिन करें कि मतलब यहाँ पे हर एक इंडिविजुअल ना उसका प्लॉट कहीं भी आता हो, ठीक है, लेट से किसी बंदे का प्लॉट है यहाँ पे स्ट्रीट इलेवन पे, ठीक है, आप स्ट्रीट इलेवन से अगर निकलते हैं, आप यहाँ इस तरफ आते हैं पार्क, स्ट्रीट इलेवन से निकलते इस तरफ से आते हैं यहाँ पे पार्क, आप आगे भी जाते हैं यहाँ पार्क, आप आगे जाते हैं यहाँ पार्क। अगर ये डिस्टेंस देखें कितना बनता है, लेट से मैं स्ट्रीट के सेंटर को चूज़ किया ना इलेवन को, अब डिस्टेंस जाके देखें तो बनता है जीरो पॉइंट वन, एक सौ सत्तर मीटर की डिस्टेंस पे आपके पास दो पार्क, ठीक है। आप स्ट्रीट इलेवन की एक गली क्रॉस करें, इधर आएँ, इस तरफ डिस्टेंस देखें तो आपका डिस्टेंस बनता है, स्ट्रीट ये इलेवन है तो आपका डिस्टेंस बनता है approximate zero point zero seven सत्तर मीटर, ठीक है। लाइक इतने ज़्यादा फिजिबल तरीके से सोसाइटी ने यहाँ पे अकोमोडेट किया है कि हर इंडिविजुअल को अगर आपके पास कम पैसे थे, कम लिहाज से अपने कम पे कर सकते थे, तो सोसाइटी ने उसका आपको बेस्ट से बेस्ट तरीके से अकोमोडेट करने की कोशिश की है। तो बाय एंडिंग the video, पहले मैंने चारों साइडें दोनों सेपरेट ब्लॉक्स की बताई थी, अब मैं ओवरऑल बता देता हूँ। ओवरऑल देखें डी और ई ब्लॉक है तो ऊपर वाली साइड पे एक सौ अस्सी फुट रोड, राइट साइड पे चार सौ फुट रोड, ईस्ट नॉर्थ साइड एक सौ अस्सी, ईस्ट साइड चार सौ, मिडल दो सौ पचास जमा सौ, साढ़े तीन सौ। ये मेरे से पहले गलती हुई थी, मैंने स्टार्ट में कह दिया था दो सौ बीस फुट का रोड है, बेसिकली दो सौ पचास फुट का सिर्फ और सिर्फ पार्क है, ठीक है। यानी हम सिर्फ पार्क की विड्थ मेजर करें। आई वाजंट एक्सपेक्टिंग दैट कि मतलब सोसाइटी माशाल्लाह इतने फिट तरीके से, बल्कि फीट में खोल लेते हैं ना डायरेक्टली। यस, इसको मैं पहले क्लियर करता हूँ। ये देख लें दो सौ पचास फुट का लाइक नंबर देखें ना आप, मैं स्क्रीन पे लेता हूँ मेन, दो सौ पचास, दो सौ इक्यावन फुट का पार्क, लाइक सीरियसली एक किलोमीटर लंबा, दो ढाई सौ फुट चौड़ा पार्क। ये बनता है आपका, मतलब थोड़ी सी मिस्टेक हो सकती है मुझसे, ये तीन सौ चवालीस या तीन सौ पैंतालीस फुट दिखा रहा है, एक्चुअल डिस्टेंस साढ़े तीन सौ फुट। इमेजिन करें कि साढ़े तीन सौ फुट का डिस्टेंस दो प्लॉटों के दरमियान में जिनकी वर्थ है पाँच पाँच मरला, यानी पाँच मरला मीन साढ़े उन्नीस लाख का इस, इस बंदे के पास प्रॉपर्टी है, ठीक है। यानी कि साढ़े उन्नीस लाख की प्रॉपर्टी के ओनर जो हैं वो ये हैं, और पच्चीस लाख नब्बे हज़ार वाली प्रॉपर्टी के ओनर जो हैं वो ये वाले भाई हैं जिनका भी प्लॉट है। आई गेस वो वीडियो देख रहे होंगे या नहीं देख रहे होंगे तो शेयर कर दें उनके साथ। साढ़े तीन सौ फुट का distance along with park along with everything, क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप पाकिस्तान में रहते हुए, जहाँ पे आपके घर के सामने गली जो होती है वो बीस फुट की होती है, तीस फुट की होती है, वहाँ पे आपके घर के सामने साढ़े तीन सौ फुट का गैप है वॉल टू वॉल। जब आप घर बनाएंगे यहाँ पे तो इमेजिन करें यहाँ वेंटिलेशन कैसी होगी। हाँ यस, इस चीज़ का impact new tech university, student hostel, इनका थोड़ा रशी एरिया होगा, इम्पैक्ट आएगा इस जगह पे। प्लस ब्लॉकों के अंदर आबादी चूँकि इतनी ज़्यादा होगी, पाँच मरला घर एक गली में, आप घर जो है ज़्यादा होंगे, इसका इम्पैक्ट आएगा डेफिनेटली। लेकिन बेटर लेट देन नेवर, इससे बेहतर प्राइस में इससे बेहतर प्रोडक्ट आपको शायद पाकिस्तान में ऑफर नहीं हो सकता था। तो this is the this was the best thing smart city could offer. Again back to real time footage. अब सब दोबारा अपनी स्क्रीन पे वही sector B, sector D, sector E, इन सारों की फुटेज देख सकते हैं। एरियल व्यू से आपको आइडिया हो रहा होगा कि इस वक्त सोसाइटी में डेवलपमेंट कहाँ स्टैंड करती है। याद रहे कि यहाँ सोसाइटी में जितने प्लॉट बैलेट हुए हैं, मोस्टली प्लॉट्स की जो वर्थ है इन दोनों ब्लॉक में पच्चीस लाख नब्बे हज़ार का प्लॉट था सात मरला का और उन्नीस लाख पचास हज़ार का प्लॉट था इसका पाँच मरला का। अब इनके डेवलपमेंट चार्जेस वगैरह मिला के तकरीबन थ्री पॉइंट थ्री मिलियन से लेकर फोर मिलियन की प्राइस बनती है इन प्लॉट्स की। याद रहे कि इतनी प्राइम लोकेशन में प्लॉट मिलना आजकल की डेट में इस्लामाबाद में इम्पॉसिबल है, तो ये इससे ज़्यादा गोल्डन अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकती। अगर आपके पास फंड्स हैं तो डेफिनेटली इसको प्रिक्योर करें। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो देखे नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।